हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Alfred Lord Tennyson और Tennyson के जो वर्क्स हैं उनको हम डिस्कस करते आ रहे हैं। इसी सीरीज में फ्रेंड्स जो बाकी कुछ पोएम्स हैं, इंपॉर्टेंट पोएम्स हैं, उनको आज हम पॉइंट वाइज डिस्कस करते हैं। तो चलिए let's start. सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेंड्स द प्रिंसेस की। द प्रिंसेस, और इसको सबटाइटल दिया गया प्रिंसेस अ मेडले। ये क्या है? एक लॉन्ग नैरेटिव पोएम है जो ब्लैंक वर्स में लिखी गई है और 1847 में ये पब्लिश्ड हुई। A long narrative poem in blank verse. Clear friends? और पब्लिश्ड है इन 1847, 1847 में। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कोट्स हैं। एक्चुअली फ्रेंड्स ये जो स्टोरी है किसकी है? एक प्रिंसेस है और प्रिंसेस का नाम है Ida. The story of a princess named Ida. Clear? और इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट कोट्स हैं, इंपॉर्टेंट लाइंस हैं। वो tell her brief is life but love is long, बड़ी प्यारी लाइन इस पोएम से ली गई है। Oh tell her brief is life but love is long, कि जो लाइफ है वो तो ब्रीफ है, छोटी है, लेकिन जो प्रेम है वो लॉन्ग है। Clear friends? Sleep my little one, एक और लाइन आती है, sleep my little one, sleep my pretty one, sleep, sleep my little one, sleep my pretty one, sleep. Clear? और एक और बड़ी प्यारी लाइन कि man for the field and woman for the hearth, man for the field Woman for the hearth. कि जो पुरुष होते हैं, पुरुष है वो किसके लिए बनाए हैं? वो बनाए हैं फील्ड के लिए, मेहनत करने के लिए। और वुमन फॉर द हार्थ, वो बनाई है, हार्थ कहते हैं फ्रेंड्स चूल्हे को, चूल्हे के लिए। Man for the man for the sword and woman for the needle. Man for the sword, कि जो मैन है वो किसके लिए है? वो है सॉर्ड के लिए, यानी तलवार के लिए, क्लियर, लड़ाई झगड़े के लिए। And woman and for the needle she, and for the needle she. और जो महिलाएं हैं वो किसके लिए हैं? वो कहा है उन्होंने नीडल के लिए, मीन्स सुई के लिए। Man to command and woman to obey. और लास्ट लाइन है इसकी, man to command and woman to obey. अब देखिए एक बार समझते हैं इस इन लाइंस का अर्थ। कह रहे हैं कि man for the field, field के लिए तो मैन है और वुमन है किसके लिए? हार्थ के लिए, चूल्हे के लिए। और and man for the sword and for the needle she. Clear? Means man तो सॉर्ड के लिए, लड़ाई के लिए है, और वो सुई के लिए। मैन टू कमांड, आदमी आदेश के लिए, and woman to obey. Clear friends? तो चलिए नोट करते हैं, फिर नेक्स्ट पोएम पर डिस्कस करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोएम है लोटस ईटर्स। और लोटस ईटर्स यानी लोटस को खाने वाले, पब्लिश्ड हुई 1832 में। और ये जो पोएम है ये इंस्पायर्ड रही है, उनकी एक ट्रिप रही थी फ्रेंड्स स्पेन की, with his friend Arthur Hallam. Arthur Hallam के साथ जो स्पेन ट्रिप थी उससे इंस्पायर्ड होकर उन्होंने इस पोएम को लिखा। Inspired by his Spain trip with Arthur Hallam.
बात क्लियर फ्रेंड्स? स्पेन ट्रिप कहाँ की? स्पेन की, किसके साथ? आर्थर हेलम के साथ। उससे इंस्पायर हुए और इस पोएम को लिख डाला। पोएम बताती है एक ग्रुप ऑफ मैराइनर्स को, एक मैराइनर्स के ग्रुप है उसको बताती है कि जो लोटस को खा लेते हैं और खाने के बाद एक अलग ही दुनिया में चले जाते हैं और पूरे वर्ल्ड से वो आइसोलेट हो जाते हैं। Clear friends? The poem describes a group of mariners who upon eating the lotus, clear, group of mariners को कि जो लोटस को खाने के बाद क्या होते हैं, आर पुट इनटू एन, वो चले जाते हैं एन अल्टर्ड स्टेट, अल्टर्ड स्टेट में and isolated from the outside world. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? चलिए, स्टोरी जो है ये लोटस ईटर की वो बेस्ड है होमर की ओडिसी पर। होमर का एक फेमस बुक रही है द ओडिसी, तो ओडिसी पर ये स्टोरी बेस्ड है इस पोएम की, होमर्स ओडिसी। क्लियर? और पोएम की अगर बात करें तो ये पोएम एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है, ड्रामेटिक मोनोलॉग। क्लियर फ्रेंड्स? और इसकी थीम की बात करें तो इनएक्टिविटी, क्लियर, एंड आइडलनेस इसकी थीम है। मीन्स हम इनएक्टिव रहना चाहते हैं, हम आइडल पड़े रहना चाहते हैं, तो ऐसी ही कहानी है ये पोएम लोटस ईटर्स की। Theme inactivity and idleness. Clear? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पोएम है फ्रेंड्स टिथोनस। और टिथोनस की बात करें तो लिखी गई 1833 में, एक dramatic monologue Tithonus. Clear friends, कब आई? 1833 में, 1833 में एक ड्रामेटिक मोनोलोग है। क्लियर? और ये स्टोरी है किसकी? टिथोनस की कहानी है। टिथोनस एक कैरेक्टर है फ्रेंड्स यहाँ। और टिथोनस क्या है? टिथोनस यहाँ एड्रेस करता है अपनी वाइफ को, और वाइफ का नाम है Eos. Story of Tithonus, Tithonus चलिए यहीं लिख देता हूँ, addresses his wife Eos. Clear friends? Tithonus weary of immortality yearns for death. अमरता का वरदान टिथोनस को मिल जाता है और अमरता का वर-, वरदान मिल गया। उसके बाद टिथोनस किसकी इच्छा करता है? वो मरने की इच्छा करने लगता है। Tithonus weary of his immortality yearns for his death. बात क्लियर फ्रेंड्स? और एक प्यारी लाइन इस पोएम में आती है, release me and restore me on the ground. Release me and restore me on the ground. इसके बाद एक पोएम आती है फ्रेंड्स ओइनोन। ओइनोन क्या है? ये भी एक, ये एक लिरिकल मोनोलोग है। ओइनोन लिरिकल मोनोलोग।
और अगर कहें तो ओइनोन क्या, ये जो नाम है और किसका नाम है, एक निम्फ का जो माउंट ईडा पर रहती थी। Oenone was a nymph, clear. और कहाँ रहती थी? Of Mount Ida. Clear friends? तो चलिए नोट करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पोएम है Morte d'Arthur. Morte d'Arthur, clear friends? और ये लिखी गई 1834 में। Deals with the legend of King Arthur of England, यानी किंग आर्थर थे इंग्लैंड के, उन्हीं की कहानी है। Clear? 1834 deals with the legend of King Arthur of England, legend of King Arthur of England. और इसकी थीम की बात करें तो थीम है एक क्वीन गुनीवर है, Guinevere repentant of her unfaithfulness, ये इसकी थीम रही है। थीम क्या रही है? Queen Guinevere repentant, Queen Guinevere का repentant, clear friends, of her faithfulness. और आर्थर ने जब देखा कि जो क्वीन गिनीवर थी ग्रीफ स्ट्राइकन थी अपनी ननरी में, आर्थर सा क्या देखा आर्थर ने? The grief stricken Queen Guinevere in Nunnery. Clear friends? और just a minute, N U double N E R Y, nunnery. और अगर बात करें इस पोएम की तो ये पोएम जो थी एक्चुअल में जो इंक्लूडेड रही है आइडल्स ऑफ द किंग में, in the Idylls of the King, Idylls of the King का एक पार्ट ये रही है और ये एक लास्ट बुक रही है आइडल्स ऑफ द किंग की, the Idylls of the King. Clear? और यहाँ एक किंग आर्थर की सॉर्ड का भी जिक्र आता है। अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है किंग सॉर्ड, जो किंग आर्थर की सॉर्ड थी उसका क्या नाम था? वो था friends Excalibur, Arthur's sword, Excalibur. Excalibur sword का नाम था, C A L I B U R B E R, check कर लेना एक बार, इसमें डाउट है मुझे, एक्सकैलिबर। क्लियर? और एक बड़ी प्यारी कोट आती है इस पोएम से कि the old order changed yielding place to new. The old order changed, कि जो पुराने ऑर्डर हैं, पुराने नियम हैं, पुराने कानून हैं, वो बदल जाते हैं और उनके बदले yielding place to new means उनके बदले नए कानून आ जाते हैं। पुराने नियम बदल जाते हैं, उनके बदले नए नियम आ जाते हैं। And God fulfils himself in many ways, और उनको ईश्वर अपने तरीके से फुलफिल करते हैं। And God fulfils himself in many ways, और एच कैपिटल ले लो, गॉड के लिए है, in many ways. Line clear? और बड़ी प्यारी लाइन एक और आती है इसमें, let one good custom should corrupt the world, let good custom should corrupt the world, कि ऐसा ना हो कि एक जो अच्छा कस्टम हो वो संसार को करप्ट कर दे। और एक्चुअली क्या होता है, कोई सिस्टम कितना भी अच्छा क्यों ना हो, कोई कानून कितना भी अच्छा क्यों ना हो, लगातार वो सत्ता में बना रहता है तो एक ना एक दिन वो करप्ट कर ही देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए मॉडरेटरी ऑथर नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो पोएम है वो है फ्रेंड्स मॉड। और मॉड क्या है? मॉड अ मोनोड्रामा ये पोएम कही जाती है। मॉड अ मोनोड्रामा। और एक्चुअल में फ्रेंड्स एक tragic love story of a lover in first person, एक लवर की ट्रेजिक लव स्टोरी है मॉड। और खास बात यह है इस पोएम की कि ये जो पोएम है वो फर्स्ट पर्सन में लिखी गई है। A tragic love story of a lover और written in the first person. Published हुई फ्रेंड्स 1855 में, 1855 में। और एक बड़ी प्यारी कोट इस पोएम से आती है कि the churches have killed their Christ, 1855 में। और प्यारी कोट क्या थी कि the churches have killed their Christ, कि जो चर्च है उन्होंने अपने क्राइस्ट को मार दिया है। क्लियर फ्रेंड्स? तो इसमें बहुत ज़्यादा तो बताने को था नहीं मॉड में। चलिए आगे एक और इंपॉर्टेंट पोएम डिस्कस करते हैं और वो है friends Ulysses, U L Y double S E S, Ulysses. Clear friends? ये लिखी गई 1833 में, 1833 में, बेस्ड ऑन होमर्स ओडिसी। इसका जो चीफ सोर्स रहा है वो रही है होमर की ओडिसी और दांते की इन्फर्नो। क्लियर फ्रेंड्स? 1833 और based on Homer's Odyssey and Dante Inferno. बात क्लियर फ्रेंड्स? यूलिसिस एक्चुअल में क्या है, एक हीरो का नाम है जो ट्रोजन वार में लड़ाई करने के लिए चला गया था। Ulysses the great hero has gone to fight, the great hero has gone to fight, कहाँ चला गया था फ्रेंड्स फाइट करने के लिए? In the Trojan war, Trojan war में। He had been out of his country for ten years, लगभग दस साल वो क्या रहा, अपने देश से बाहर रहा। He had been out कितने साल? लगभग दस साल। कंट्री फॉर टेन ईयर्स। बात क्लियर है फ्रेंड्स? और इस पोएम में टेनिसन ने बताया है फिलॉसफी ऑफ एक्शन। देखिए जो फिलॉसफी ऑफ इनएक्शन बताई है वो बताई है लोटस ईटर में। Philosophy of inaction, philosophy of inactivity, philosophy of idleness. Clear? लेकिन इस पोएम की बात करें तो दोनों की जो थीम है उसमें तो इनएक्टिविटी को बताया है और यहाँ ये जो पोएम है यूलिसिस इसमें बताया है एक्शन को। Clear? Philosophy of action and quest for knowledge. Theme की बात कर लेते हैं तो क्या रही है? Philosophy of action and quest for knowledge. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो चलिए पहले इसको नोट करते हैं, फिर अभी और कुछ डिस्कस करना है यूलिसिस में, उसको डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स इस पोएम की बात करें तो ये एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है इन ब्लैंक वर्स।
In blank verse, blank, blank verse में एक ड्रामेटिक मोनोलॉग। और फ्रेंड्स यहाँ जो यूलिसिस का बेटा है टेलीमैकस, उसका भी यहाँ जिक्र हुआ है। टेलीमैकस, टेलीमैकस कौन है? The Ulysses, the son of Ulysses. Clear? और यूलिसिस की वाइफ कौन है फ्रेंड्स? उसका नाम है पेनेलोप। क्लियर फ्रेंड्स? और एक्चुअल में क्या था, यूलिसिस एक जर्नी पे चला गया, लगभग दस साल वो जर्नी पे रहा, और जब आके देखता है तो उसकी जो वाइफ है वो उसके प्रति इनफाइडल रही है। क्लियर फ्रेंड्स? वो उसके प्रति फेथफुल नहीं रही, और जब वो देखता है तो फिर वो दोबारा, अ, फिर वापस चला जाता है। ऐसी ही कुछ कहानी है यहाँ। और पेनेलोप से फ्रेंड्स एक ईडियम भी बनता है, पेनेलोप्स वेब, और ये पीजीटी में एक बार आया भी है। पेनेलोप्स वेब क्या है? और ये एक ऐसा, इस ईडियम का जो मतलब है वो एक ऐसे वर्क से है, अ, कि जो कभी भी खत्म नहीं होने वाला, means something that is routinely undone, something that is routinely undone and never progresses, P R O G R E S S E S, progresses. Clear friends? तो पेनेलोप क्या करती रहती है, लेयर्टीज के लिए एक जो बैरियल श्राउड है, बैरियल श्राउड वो बुनती रहती है, उधेड़ती रहती है, बुनती रहती है, उधेड़ती रहती है, और वो जो स्यूटर्स हैं बहुत सारे उनसे बचने के लिए ऐसा करती रहती है। क्लियर फ्रेंड्स? तो वहीं से ये जो पेनेलोप वेब है ये ईडियम वहीं से प्रचलन में आ गया। चलिए, एक बड़ी फेमस कोट है इस पोएम की, अ, वो क्या है? Made weak by time and fate, made weak by time and fate. किसने वीक कर दिया? टाइम ने और फेट ने। But strong in will, but strong in will. कि मुझे समय ने और फेट ने मुझे वीक कर दिया हो, लेकिन मेरी जो विल पावर है वो क्या है, वो स्ट्रांग है। To strive, to seek, to find and not to yield. To strive means strive करो, संघर्ष करो, टू सीक प्राप्त करो, टू फाइंड खोजो, एंड नॉट टू यील्ड लेकिन झुको मत। बड़ी प्यारी लाइन है फ्रेंड्स, और बस ऐसा लगता है जैसे लाइफ की पूरी एक फिलॉसफी यहाँ ऑथर ने बता दी है। क्लियर? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। Come my friends, it is not too late to seek a newer world. आओ मेरे मित्रों, अभी देर नहीं हुई है एक नए संसार को खोजने के लिए। Clear friends? Come my friends, आओ मेरे मित्रों, it is not too late, अभी देर नहीं हुई है। और किस लिए देर नहीं हुई है? To seek a newer world, एक नई दुनिया को खोजने के लिए। ये लाइन भी कहाँ से ली गई है फ्रेंड्स, इतनी प्यारी लाइन, ये भी ulysses से ही ली गई है। I can not rest from trouble, मैं ट्रबल से रेस्ट नहीं ले सकता। I can no, I can not rest from trouble, मैं यात्रा से रेस्ट नहीं ले सकता, मैं यात्रा से नहीं, अ, थक सकता। To follow knowledge like a sinking star, exam में पूछी गई है ये quote friends, to follow knowledge like a sinking star, एक सिंक करते हुए तारे की तरह, एक डूबते हुए तारे की तरह जो नॉलेज है उसको फॉलो करो। Clear friends? To follow knowledge like a sinking star beyond the utmost bound of human thought. और किससे परे? Beyond the utmost bound of human thought.
देखिए ये सारी प्यारी लाइन जो है ये यूलिसिस से ही ली गई हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए फ्रेंड्स, Alfred Tennyson को हम पढ़ चुके, जो पोएम्स थी इंपॉर्टेंट उनको हमने ब्रीफली डिस्कस किया, पॉइंट वाइज सारी चीज़ें हमने डिस्कस की। आज ये जो ऑथर है टेनिसन, इसको आज ख़त्म करते हैं और कल से फिर नए ऑथर को हम कंटिन्यू करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। And now thanks for watching.